Welcome to BPSC maker. दोस्तों, आज है 28 जनवरी 2022 और 28 जनवरी 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी प्रश्नों को विश्लेषण सहित मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये वीडियो आपके लिए बिहार में आयोजित होने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चलते हैं पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न मैंने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। वो प्रश्न था कि निम्नलिखित में से बक्सर की किस शिक्षिका को विद्या वाचस्पति सरस्वत सम्मान से सम्मानित किया गया है। कंप्लीट जानकारी यहाँ से मैंने आपको दिया था और आपको बताया था इसका राइट आंसर होगा मीरा सिंह। आपको ध्यान रखना है मीरा सिंह को भी हाल ही में विद्या वाचस्पति वाचस्पति सरस्वत सम्मान से सम्मानित किया गया है। और यहाँ पर बक्सर की बात है तो मैंने आपको बताया था कि बिहार के क्षेत्र में जो गंगा नदी प्रवेश करती है तो बिहार के बक्सर जिला में एक स्थान है चौसा, तो चौसा से ही मतलब कह सकते हैं बिहार के क्षेत्र में प्रवेश करती है। और एक यहाँ पर यह ध्यान कि बिहार में जितने भी परीक्षाएं आयोजित होती है उसके लिए हमारा एक बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का पीडीएफ लॉन्च हुआ है। इसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप वहां पर जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी विशेषताओं की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको पूरे एक साल यानी कि पूरे 2021 के सारे बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स को शामिल किया गया, जिसमें लगभग कह सकते हैं एक हजार से अधिक प्रश्न है और सारे प्रश्नों का समग्र विश्लेषण किया गया है। तो आप लोग इस पीडीएफ को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। एक चीज ध्यान रखिए, अभी हाल ही में चैनल पर एक वीडियो अपलोड हुआ था जहां पर मैंने बिहार से संबंधित लोगों को वर्ष 2021-22 में जो सम्मान मिला है, फिर जो उपलब्धि हासिल हुई है उसके बारे में इस वीडियो में बताया है। आप जाकर के प्लेलिस्ट में टॉपिक स्टडी के अंतर्गत इस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से बिहार में किसे सम्मानित किया गया, यानी कि बिहार से किस बालक या फिर बालिका को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा धीरज कुमार, धीरज कुमार और पल साक्षी। और इस आधार पर यहाँ पर हम फाइनल आंसर चुनेंगे ऑप्शन नंबर ए को। उसमें से ये वाला सेक्शन यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा उपयुक्त में से एक से अधिक। आपको इस प्रश्न बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि पश्चिमी चंपारण के आठ वर्षीय धीरज कुमार और छपरा के सात वर्षीय पल साक्षी को 24 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आपको ध्यान रखना इन दोनों का नाम, ये दोनों पश्चिमी चंपारण, सॉरी दोनों नहीं बल्कि कह सकते हैं यहाँ पर धीरज कुमार पश्चिमी चंपारण और साथ साथ पल साक्षी छपरा के रहने वाली है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना 24 जनवरी 2022 को इन दोनों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब यहाँ पर एक चीज ध्यान रखें, एक पॉइंट मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया था, इसको जब आप पढ़ेंगे तो आपको याद आएगा। ये पॉइंट है कि धीरज कुमार ने मगरमच्छ से अपने भाई की जान बचाई थी। आपको ध्यान होगा मैंने ये पॉइंट आपको बताया था जब ये नॉमिनेशन हुआ था, जब ये प्रक्रिया चल रही थी, उस समय भी मैंने आपको जानकारी दिया था कि कह सकते हैं किसका चयन किया गया इस पुरस्कार के लिए, जो कि अभी हाल ही में 24 जनवरी को सम्मानित किया गया है। अगर आप वीडियो को रेगुलर यहाँ से फॉलो करते हैं तो आपको ये चीज़ें याद होंगी। धीरज कुमार ने अपने भाई को मगरमच्छ से कह सकते हैं जान बचाई थी, तो इसीलिए अभी हाल ही में इसे इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। जबकि अगर हम पल साक्षी की बात करें तो पल साक्षी ने कोरोना का, कोरोना यहाँ पे का नहीं बल्कि काल होना चाहिए, तो कोरोना काल में दस हजार रुपये की मदद पीएम केयर्स फंड में भेजी थी।
और इस पैसे को उन्होंने चैरिटी शो के जरिए जुटाया था। हमने यहाँ पे कुछ पॉइंट और भी इनसे संबंधित लिखा है कि प्रधानमंत्री ने इन दोनों से सीधा संवाद स्थापित किया और ऑनलाइन संवाद के बाद अपने संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी ने बच्चों से आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को मजबूती देने के लिए वोकल फॉर लोकल अभियान को बढ़ाने का आग्रह भी किया। तो ये भी ध्यान रखिए। हालांकि ये वाला जो पॉइंट था ये इंपॉर्टेंट था, आपको ध्यान रखना है। चलते यहाँ पर हम अगले दूसरे प्रश्न पे। हमारा दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग द्वारा किसे राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सत्येंद्र प्रकाश इसका सही आंसर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में सत्येंद्र प्रकाश को मतदाताओं को मतदान के लिए जागरूक करने, जागरूक करने में उनकी उल्लेखनीय सेवाओं के लिए राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया। आपको ध्यान रखना इनका नाम है सत्येंद्र प्रकाश। हमने यहाँ पे आगे लिखा कि 25 जनवरी 2022 को 12वां मतदाता दिवस मनाया गया। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में बन सकते हैं। और मतदाता दिवस की यहाँ पे बात आई है तो आपको ध्यान रखना है, पहली बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी 2011 को मनाया गया था और इसे चुनाव या फिर निर्वाचन आयोग की स्थापना दिवस की स्मृति के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता आ रहा है 2011 से। और चुनाव आयोग की यहाँ पे बात आई है तो चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। तो ये भी पॉइंट ध्यान रखें। जितनी भी चीज़ें यहाँ पर मैं आपको विस्तृत तौर पर बताता हूँ ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर डेली बेसिस पर आप इसका नोट्स तैयार कर सकते हैं जिससे आपकी तैयारी बेहतर होगी। और ये भी ध्यान रखें, जो लोग नोट नहीं तैयार करना चाहते, जिनके पास समय का अभाव है, तो आपको ध्यान रखना है BPSC Maker App पर ये सारा का सारा पीडीएफ फाइल आपको वहाँ पर डेली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे और ईयरली बेसिस पे प्रोवाइड किया जाता है। तो आप वहाँ पर जाकर के इन सारे पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। चलते हैं तीसरे प्रश्न पे। हमारा तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में आम आवाम की आवाज़ पुस्तक का लोकार्पण हुआ, इसके लेखक कौन है? इस पुस्तक का नाम है आम आवाम की आवाज़। आपको ध्यान रखना, आवाम मतलब होता है जनता। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा प्रोफेसर श्यामल किशोर यादव, अर्थात ऑप्शन नंबर डी। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि हाल ही में आम आवाम की आवाज़ पुस्तक का लोकार्पण हुआ और इसके लेखक हैं प्रोफेसर श्यामल किशोर यादव। ये आप ध्यान रखिए। इस पुस्तक का नाम है आम आवाम की आवाज़। हमने यहाँ पे आगे लिखा कि वे बिहार के मधेपुरा जिले में या फिर मधेपुरा जिले के एक सोशल एक्टिविस्ट हैं। ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर प्रोफेसर श्यामल किशोर यादव के बारे में लिखा गया है। और इसी में हमारा अगला पॉइंट है कि इस पुस्तक का लोकार्पण भूपेंद्र नारायण मंडल यानी कि बी एन मंडल वाणिज्यिक महाविद्यालय में किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलते हैं अगले चौथे प्रश्न पे। हमारा चौथा प्रश्न है कि हाल ही में इसरो ने किस राज्य के महेंद्रगिरी में विकास इंजन का सफल परीक्षण किया है? इसरो ने किस राज्य के महेंद्रगिरी में विकास इंजन का सफल परीक्षण किया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तमिलनाडु इसका सही उत्तर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि तमिलनाडु के महेंद्रगिरी स्थित इसरो प्रक्षेपण केंद्र में गगनयान अभियान से जुड़े एक उच्च क्षमता वाले विकास इंजन का सफल परीक्षण किया गया है। आपको ध्यान रखना ये सारे पॉइंट जो कि महेंद्रगिरी स्थित इसरो प्रक्षेपण केंद्र है तमिलनाडु में, वहीं पर कर सकते हैं ये कर सकते हैं विकास इंजन का सफल परीक्षण किया गया है। हमने यहाँ पर इसके उद्देश्य के बारे में कुछ पॉइंट लिखा है। इसका उद्देश्य समान संचालन परिस्थितियों के अतिरिक्त स्थितियों में इंजन की मजबूती व कार्य क्षमता का आकलन करना था।
अब यहाँ पर हम लोग देखिए चर्चा कर रहे हैं तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु से रिलेटेड एक पॉइंट है करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंट कि हल्दी अनुसंधान संस्थान की स्थापना तमिलनाडु में की जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर बात है इसरो की, तो इसरो से संबंधित कुछ पॉइंट मैंने आपको ऑलरेडी कई बार बतलाया है, लेकिन यहाँ पर हम लोग चर्चा करेंगे भारत की जो अंतरिक्ष एजेंसी है इसका नाम है इसरो। जबकि अगर हम पड़ोसी देश पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो पाकिस्तान की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है सुपार्को, रूस की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है रॉस कॉस्मोस, जापान की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है जाक्सा, अमेरिका के अंतरिक्ष की एजेंसी के नाम है नासा। इसी तरह से और भी जो पड़ोसी देश हैं उनसे संबंधित जो अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है उसे याद रखिए, आपके एग्जाम में इसे पूछे जाने की संभावना है। चलते हम यहाँ पर अगले पांचवें प्रश्न पे। ये प्रश्न के हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो मनाया जाता है ये 24 जनवरी को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी को मनाया गया, 24 जनवरी 2022 को। इस दिवस का थीम आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ पे हमने इसी चीज को लिखा है कि इस बार इस दिवस की theme changing course transforming education रखी गई है और विश्व शांति और विकास यानी कि वर्ल्ड पीस एंड डेवलपमेंट के लिए शिक्षा की भूमिका को बढ़ावा देने के मकसद से हर वर्ष 24 जनवरी के दिन ही अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन के रूप में मनाया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, इसी मकसद से यानी कि विश्व शांति और विकास के मकसद से पूरी दुनिया में शिक्षा को बढ़ावा देने के मतलब मकसद से इस दिवस को मनाया जाता है 24 जनवरी को। 24 जनवरी की बात आई है तो 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। जबकि पराक्रम दिवस की अगर हम बात करें तो एक दिन पहले 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है और पराक्रम दिवस सुभाष चंद्र बोस की जन्मतिथि के रूप में यानी कि कह सकते हैं इन्हीं के उपलक्ष्य में, इन्हीं के सम्मान में मनाया जाता है। और आपको ये ध्यान रखना है इसके अवसर पर 125वीं कह सकते हैं जन्म दिवस के अवसर पर या फिर जयंती के अवसर पर आपको ध्यान रखना है कि नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट पर इनके ग्रेनाइट की एक प्रतिमा स्थापित करने की घोषणा की है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब तक ये प्रतिमा स्थापित नहीं हो जाती तब तक यहाँ पर होलोग्राम वाली जो प्रतिमा है वो स्थापित किया गया है। तो ये चीज़ें यहाँ से मैंने ऑलरेडी आपको बतलाया है। चलते यहाँ पर हम अगले छठे प्रश्न पे। हमारा अगला छठा प्रश्न है कि हाल ही में गुड डॉट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका राइट आंसर होगा नीरज चोपड़ा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। गुड डॉट ने भी हाल ही में नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। आपको बता दूं कि plant based meat company good dot ने नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, यानी कि कह सकते हैं ये जो गुड डॉट जो कंपनी है ये कह सकते हैं चिकन मीट या फिर अंडों का कह सकते हैं सेल करती है। तो अभी हाल ही में इन्होंने नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ये इतना इंपॉर्टेंट था। लेकिन यहाँ पे बात है नीरज चोपड़ा की, तो नीरज चोपड़ा से जो संबंधित प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे वो यहाँ पर हमने ऐड किया है। नीरज चोपड़ा भारत के हरियाणा राज्य, यहाँ पे कर नहीं बल्कि किए होना चाहिए, हरियाणा राज्य के रहने वाले हैं और उन्होंने 2021 में आयोजित टोक्यो ओलंपिक 2020 में सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंकर ट्रैक एंड फील्ड एथलीट प्रतिस्पर्धा में गोल्ड मेडल यानी कि कह सकते हैं स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रचा था। आपको ध्यान रखना है यहाँ पे जो हमने लिखा है उन्होंने 2021।
में आयोजित टोक्यो ओलंपिक में। भले ही यह 2021 में यह टोक्यो ओलंपिक आयोजित हुआ था, लेकिन ये 2020 वाला संस्करण था, इसीलिए आपको ध्यान रखना है टोक्यो 2020 यानी कि टोक्यो ओलंपिक 2020। ये भले ही 2021 में आयोजित हुआ, लेकिन ये 2020 का संस्करण था। एक चीज यहाँ पर यह ध्यान रखिए, इतना जो पॉइंट मैंने आपको बताया ये सभी स्टूडेंट को लगभग आता होगा, लेकिन जो हट के है जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ये वाला भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अंजू बॉबी जॉर्ज के बाद किसी विश्व चैंपियनशिप स्तर पर एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक, पदक को जीतने वाले वह दूसरे भारतीय हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अंजू बॉबी जॉर्ज के बाद ये किसी विश्व चैंपियनशिप स्तर पर एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय बने हैं नीरज चोपड़ा। अब यहाँ पे हमारा अगला है सातवां प्रश्न। यह प्रश्न हाल ही में टेलीकॉम कंपनी जियो ने सिक्स जी शोध में तेजी लाने के लिए किस देश की यूनिवर्सिटी ऑफ ओलू के साथ करार किया या फिर समझौता किया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा फिनलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ ओलू के साथ अभी हाल ही में यह समझौता किया गया है। आपको इस प्रश्न बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि टेलीकॉम कंपनी जियो ने फिनलैंड के ओलू विश्वविद्यालय के साथ सिक्स जी तकनीक के विकास के साथ साथ उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है। इस यूनिवर्सिटी का नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ ओलू। आपको ध्यान रखना है ये फिनलैंड में, मतलब फिनलैंड का है। और यहाँ पे हमने आगे लिखा कि इस समझौता के तहत जियो की फाइव जी क्षमता मजबूत होगी और इसे कह सकते हैं सिक्स जी के क्षेत्र में संभावना तलाशने में मदद मिलेगी, यानी कि जियो को सिक्स जी के क्षेत्र में संभावना तलाशने में मदद मिलेगी इस समझौता के साथ। यहाँ पे हमने जियो के बारे में कुछ पॉइंट और लिखा है कि जियो प्लेटफॉर्म से दूरसंचार कंपनी रिलायंस जियो की ही मूल कंपनी है। जिस प्रकार अगर हम बात करें गूगल की, तो गूगल की जो मूल कंपनी ये अल्फाबेट है, तो उसी प्रकार जियो प्लेटफॉर्म्स की जो कह सकते हैं मूल कंपनी है यह है रिलायंस जियो। ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे अगला है आठवां प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में दुनिया भर में ककड़ी और खीरा का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन बन गया है? यह रिपोर्ट अभी हाल ही में प्रकाशित हुई थी और इस रिपोर्ट के आधार पर अगर हम बात करें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारत इस मामले में, इस निर्यात के मामले में कह सकते हैं शीर्ष देश बन गया है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। तो भारत दुनिया में खीरे का सबसे बड़ा निर्यातक देश बनकर उभरा है। भारत ने अप्रैल से अक्टूबर के दौरान 114 मिलियन डॉलर के मूल्य के साथ 1,23,846 मीट्रिक टन ककड़ी और खीरे का निर्यात किया था। आपको ये ध्यान रखना है। और साथ साथ भारत ने पिछले वर्ष अचार बनाने वाले खीरे के निर्यात में 200 मिलियन डॉलर का आंकड़ा पार कर लिया है। यहाँ पे पर नहीं बल्कि पार कर लिया, ये ध्यान रखना आपको। इस आधार पर यहाँ पे हम कह सकते हैं, या फिर जो रिपोर्ट जारी की गई इसके आधार पर आपको ध्यान रखना है भारत इस मामले में शीर्ष स्थान पर है। भारत की अगर हम बात करें तो भारत खीरे को वर्तमान में 20 से अधिक देशों को निर्यात करता है, जिसमें कि प्रमुख देशों में उत्तरी अमेरिका, यूरोपीय देश America, France, Germany, Australia, Spain, दक्षिण कोरिया, कनाडा, जापान, बेल्जियम, रूस, चीन, श्रीलंका और इजरायल आदि शामिल है। तो अभी वर्तमान समय के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो इस मामले में अपना भारत प्रथम स्थान पर है ककड़ी और खीरे के निर्यात में। अगला हुआ यहाँ पर हमारा नौवां प्रश्न। यह प्रश्न हाल ही में भारत के किस पूर्व फुटबॉलर एवं कोच का बहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है?
इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सुभाष भौमिक। आपको बता दूं कि भारत के पूर्व दिग्गज फुटबॉलर और मशहूर कोच सुभाष भौमिक का लंबी बीमारी के बाद 22 जनवरी 2022 को कोलकाता के एक अस्पताल में निधन हुआ है। ये आपको ध्यान रखना, आप यहाँ पर सुभाष भौमिक को इस इमेज में भी देख सकते हैं। हमने कुछ पॉइंट और लिखा कि पूर्व भारतीय मिडफील्डर सुभाष भौमिक 1970 में एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीतने वाले टीम का सदस्य थे। और अगर हम सुभाष भौमिक की बात करें तो इसके नेतृत्व में ईस्ट बंगाल ने राष्ट्रीय लीग के खिताब जीते थे, कई खिताब जीते थे, ये आपको ध्यान रखना है। अगला होगा यहाँ पे हमारा दसवां प्रश्न। यह प्रश्न हाल ही में पाकिस्तान के किस विकेट कीपर बल्लेबाज को आईसीसी पुरुष T twenty player of the year चुना गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आप इसे रख सकते हैं। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मोहम्मद रिजवान। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि पाकिस्तान के स्टार विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान को 2021 वर्ष के लिए आईसीसी पुरुष T twenty cricketer of the year चुना गया है। मोहम्मद रिजवान को आप यहाँ पर देख सकते हैं इस इमेज में। और वहीं पर अगर हम बात करें महिला श्रेणी की, तो महिला श्रेणी के बारे में इस पॉइंट में हमने चर्चा की है कि साथ ही भारत की सलामी बल्लेबाज स्मृति मंधाना 2021 के लिए आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार से नवाजा गया है। तो ये भी ध्यान रखना है, यानी कि भारत की अगर हम बात करें भारत के दृष्टिकोण से महिला वर्ग में, तो महिला वर्ग में जो कह सकते हैं ये जो क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला ये स्मृति मंधाना को मिला है। और आपको ये ध्यान रखना है स्मृति मंधाना को ये दूसरी बार इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। उसी चीज को यहाँ पर हमने नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है कि इससे पहले भी स्मृति मंधाना को इस सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि स्मृति मंधाना को इससे पहले यानी कि 2021 से पहले कब महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के रूप में चुना गया था। आप मुझे कमेंट करके इसकी जानकारी जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने लोग यहाँ पे कमेंट करते हैं। चलते हैं अगले ग्यारहवें प्रश्न पे। ग्यारहवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत की पहली यूएनडीपी अर्थात यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत युवा जलवायु चैंपियन कौन बनी है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा प्राजक्ता कोली। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कोहली नहीं बल्कि यहाँ पे होना चाहिए प्राजक्ता कोली, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम भारत अर्थात United Nation Development Programme India ने जानी मानी कंटेंट निर्माता और अभिनेत्री प्राजक्ता कोली के साथ अपनी साझेदारी की औपचारिक घोषणा की है। और आपको ध्यान रखना इसी के तहत यूएनडीपी इंडिया ने प्राजक्ता कोली को पहली युवा जलवायु चैंपियन चुना है। आपको ध्यान रखना ये पहले संस्करण के तहत ये कह सकते हैं युवा जलवायु चैंपियन चुना गया है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। इसे भी आप यहाँ पर कह सकते हैं इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रख सकते हैं। अगला होगा हमारा बारहवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि हाल ही में बीसवें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस भारतीय फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा कुझंगल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि यह बांग्लादेश के ढाका में शुरू हुए इस महोत्सव में 70 देशों की 225 फिल्मों को 15 से 23 जनवरी को 10 श्रेणियों के तहत प्रदर्शित किया गया।
तो इसके तहत अगर हम बात करें तो बीसवें संस्करण में भारतीय प्रविष्टियों में पी एस विनोद राज द्वारा निर्देशित कुजंगल को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला। इसके अतिरिक्त और भी कई फिल्मों को अवार्ड मिला है। ये तमाम चीजें यहाँ से ध्यान रखिए। अब चलते हैं यहाँ पर हम आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा बिहार के किस जिले का चयन राष्ट्रीय जल पुरस्कार के लिए किया गया है। कंप्लीट जानकारी यहाँ से मैंने आपको दिया है, बतलाइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। और यहाँ पर यह ध्यान रखिए इस वाले पीडीएफ को आप लोग जरूर डाउनलोड कीजिए। और जो लोग बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो BPSC Maker App को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए। प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद वहाँ पर रजिस्टर कीजिए और साथ साथ आप जितने भी यहाँ पे हमारे मटेरियल है वो तमाम चीज़ों को यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। आगामी एग्जाम को देखते हुए जो हमारा ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चल रहा है आप इसमें पार्टिसिपेट करके अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर सकते हैं। आप यहाँ से जान पाएंगे कि आगामी एग्जाम को देखते हुए आपकी तैयारी किस स्तर की है, तो आप लोग इसे जरूर ज्वाइन कीजिए। ऑलरेडी यहाँ पर बहुत सारे लोग ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी इसमें ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो के लिए धन्यवाद, जय हिंद।